नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Padhley India पे। आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं RSSB stenographer exam date के बारे में। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपको 21 मार्च को एग्जाम होने वाला है, तो आज ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। मतलब आपका एग्जाम जो है अब 21 मार्च को लगभग फाइनल है। एग्जाम डेट इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बता दी गई है। और साथ ही साथ एक दिक्कत और आई है स्टूडेंट के साथ, क्योंकि हाई कोर्ट की जो डेट है वो तीन अप्रैल से है और इक्कीस मार्च से इसका पेपर है। इनके बीच में लगभग चौदह से पंद्रह दिन का गैप है। तो अब स्टूडेंट ये जानना चाहते हैं कि वो किसकी तैयारी करें, तो इसकी भी अपन बात करने वाले हैं। आप कोर्ट की तैयारी करें या RSMSSB की तैयारी करें, उसके बाद बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अपन देख लेते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आज ही की डेट को जारी हुआ है, अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर के द्वारा। इसमें आपके ऊपर जो दिखाया गया है वो आपके जुलाई दो हज़ार अठारह के अंदर जो वैकेंसी निकली थी उस टाइम जितनी पोस्ट थी उसके बारे में बताया गया है कि एक हज़ार पचासी पोस्ट थी। लेकिन आपके जो फॉर्म रीओपन हुए वापस जो एम बी सी और ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन के हिसाब से, तो उसके बाद आपके टोटल पोस्ट जो है बारह सौ ग्यारह हो गई है। इसमें ग्यारह सौ पचपन जो है वो नॉन टी एस पी एरिया की है और टी एस पी एरिया की कुल फिफ्टी सिक्स यहाँ पे पोस्ट है। तो ये यहाँ पे बताया गया है। और साथ ही साथ जो बताया गया है कि तीस सितंबर को टेंटेटिव डेट जारी की गई थी इक्कीस मार्च, और वो अब फाइनल कर दी गई है। तो अतः कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा शीघ्र लिपिक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह का जो फेज़ वन है, आपको पता होगा फेज़ वन में आपके रिटन एग्जाम है और सेकंड फेज़ में आपका स्किल टेस्ट होगा। तो फेज़ वन का भी एग्जाम होगा इक्कीस तारीख को। उसमें जो आपका फर्स्ट पेपर है उसमें आपकी जी के एंड साइंस आएगी उसका पेपर, और द्वितीय पेपर इसमें आपकी हिंदी इंग्लिश आएगी का आयोजन इस हिसाब से होगा। तो आपका दोनों पेपर जो है सेम ही दिन होगा, इक्कीस तारीख को रविवार है, उस दिन इक्कीस मार्च को सुबह की पारी में आपका जो फर्स्ट पेपर होगा इसमें आपके जी के एंड साइंस आएगा, वो सुबह आठ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक। और जो दूसरा पेपर है जिसमें आपकी हिंदी इंग्लिश आएगी उसमें अपराह्न ढाई बजे से लेकर साढ़े साढ़े पाँच बजे तक आपका इसमें पेपर होगा। दोनों सेम दिन होगा, एग्जाम सेंटर भी आपका सेम ही रहेगा। और यहाँ पे दिया गया है कि आवेदक यहाँ सुनिश्चित कर ले कि वह योग्यता रखता है विज्ञप्ति के अनुसार। और साथ ही साथ एडमिट कार्ड के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि वेबसाइट पर अलग से जानकारी दे दी जाएगी। तो लगभग सात दिन पहले जो आपका एडमिट कार्ड है वो वेबसाइट पे आ जाएगा और एस एस I D से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, वो मैं आपको अलग से वीडियो बना के बता दूंगा। और अगर आपको सिलेबस नहीं पता इसका कि किस प्रकार का सिलेबस है तो नीचे लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, बुक्स भी बताई गई है उस वीडियो में, तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, उसमें पूरी डिटेल में बताया गया है। अब बात करते हैं आपको किसकी तैयारी करनी चाहिए, हाई कोर्ट की या RSMSSB stenographer की। तो दोस्तों बताना चाहता हूँ, लास्ट जो छः महीने आपने जिस पे ज़्यादा फोकस किया है आप उसको ही फर्स्ट प्रायोरिटी रखिए। एग्ज़ाम तो आप दोनों देना, हाई कोर्ट का भी और RSMSSB का भी, लेकिन पिछले जो छः महीने में आपने जिसको फोकस किया है, मान लीजिए आप पिछले छः महीने से इसके एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे RSMSSB की, मतलब आप जी के साइंस हिंदी इंग्लिश ये सब्जेक्ट पढ़ रहे थे, तो आप RSMSSB की ज़्यादा फोकस रखिए और हाई कोर्ट का केवल एग्ज़ाम दे के आइए इसका पेपर होने के बाद RSMSSB का। और अगर आप पिछले छः महीने से स्किल टेस्ट की तैयारी कर रहे थे तो आप हाई कोर्ट को प्रीफर कीजिए। RSMSSB का केवल आपका जब एडमिट कार्ड आए उस टाइम से आप दो चार दिन इसका दे सकते हैं RSMSSB को, वरना आपका पूरा फोकस हाई कोर्ट पे ही रहना चाहिए। और हिंदी वाले की जो पोस्ट ज़्यादा है हाई कोर्ट की, तो वो हिंदी वाले तो कोर्ट पे ज़्यादा फोकस रखना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर वो स्किल की तैयारी कर रहे हैं पिछले छः महीने से तो आप हाई कोर्ट की ही तैयारी कीजिए और RSMSSB का केवल पेपर दे के आइए। हो सकता है आपका प्री इसमें निकल जाए आपकी अगर थोड़ी बहुत तैयारी है तो, और फिर बाद में आप स्किल की भी तैयारी करते रहिए, लेकिन मेन फोकस आपका हाई कोर्ट पर रहना चाहिए। और अगर आप पिछले छः महीने से मैंने बताया रिटर्न की तैयारी कर रहे हैं तो RSMSSB में फोकस रखिए। कोर्ट का भी आप बाद में चौदह से पंद्रह दिन आपको मिलेंगे तो उसमें आप थोड़ी बहुत तैयारी करके जा सकते हैं। अगर आपका लक हुआ तो उसमें भी नंबर आ सकता है। तो बस यही बताना था इस वीडियो में, इतना ही है। अगर पसंद आए इसको लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कर दीजिए कि ऑफिशियल डेट जारी हो गई है और नीचे लिंक दिया गया है सिलेबस का और बुक्स का, तो वो भी आप देख लीजिएगा। धन्यवाद।